हेलो स्टुडेंट्स, आज हम नया चेप्टल स्टार्ट करना है एपी का क्लास 12 में, ठीक है न, नेटवर्क सिक्योर्टी, नेटवर्क सुरक्षा, ठीक है न, क्या होती है, सुबसे में बात करते हैं, नेटवर्क सुरक्षा क्या आउशकता डाटा की सुरक्षा के लिए होता कि लाएं नेटवर्क सिक्योर्टी की प्रक्री अधिस के द्वारा किसी नेटवर्क को अनॉथराइट एक्सेज, बिना अनुम्तिक एक्सेज, हेकिंग वायराज बाम साधी से बचाएंगा Network security क्यों ज़रूरी है? कुछ uh data की सुरक्षा करने के लिए हमारे बाल जो भी data होता है उसको save करने के लिए हम network security यूज करते है है हर company के पास परfhops' पर परसोन lead क्या पर लोग मोबायल जला तो तो हमारे मोबायल में भी हमारा personal request data होता ठीकिये ना? तो वो सारी चिजों को सेक्यूर करने के लिए network security कर सकते हैं क्या रहता है कुछ लोग इस से लेते हैं कि जो बीना permission के हमारे data read and write कर देते हैं ठीक है ना पड़ देते हैं हमारे data देख लेते हैं आपको पता भी नहीं चलता है कि सब्सक्राइब करके हैं इसको क्या करते हैं या फिर यह बुल सकते कि हमारा डाटा चौरी भी कर सकते हैं किसी भी computer की सुरक्षा सबसे वड़ी जिम्मेदारी होती है इसका आर्थ हुआ कि operating system कि इन्टीक्रिटी और कॉणंफिटेंश्टली को निश्चित करने की प्रक्रिया एक सिस्टम को सिक्यूर यानी सुलप्षत तभ ही कह जा सकता है जब सबसे सारे संसात्नों का प्रएक्वक किसी बिस्तिति मिंश्चित रुप से कह जाना होगा ठीक है अगर हम बोलते है कि हम किसी पाईल को या व्याओन चीज़ को सबसे बड़ा समय पोइन के आता है लित कि我也 That ऑद किसी को हमारा ऐसकी में भड़ा गूसित रहंगता है कहा है अगर किसी को हमारा अगर करने हैं हम उसकी security पर ध्यान नहीं देते कंप्यूटर के तो सायद हमारा data चोरी हो जाएगा top security जो भी company के secret है वो सारी चीज़े चोरी हो जाएगी जिससे company को भारी से भारी मात्रा में loss होता है तो इसलिए सबसे ज्यादा जलूरी कि हमें हमारी computer के सुरक्षा करना है गोल्स ओप नेटवर्क सेक्यूर्टी नेटवर्क सुरक्षा के लक्षे कुन-कुन से होते होती है पहला आता है confidence link गोपनियता का आर्थ ये किवल सेंडर और रिसीवर ही message को देख सकते हैं अर्थात एकसेज कर सकते हैं इससे गोपनियता बनी रहती है ठीक है ना गोपनियता करते हैं confidence link केवल सेंडर रिसीवर ही message देख सकते हैं और कोई नहीं देख सकता है नेक्स देखा authentication प्रमाणी करने प्रमाणी करने का मतलब यूजर की identity को authenticate करना अर्था यह निस्चित करना कि व्यक्ति message भेज रहा है वह व्यक्ति है या कोई तो दुसरा तो नहीं है अब नौर्माली बात एगी अगर मेरे पास mobile मेरे पास message आते हैं ठीक है ना आपने मुझे message करा है अब अगर आपका नंबर मेरे पास message भी यही सभन जुआने कि आपने मुझे message करा है बड़ मैं आप सर्पूछ रहा हूं कि आपने message करा भी नहीं करा भी ठीके नहीं करा है तो मेरे मेरे पास message किसे आया आपके नाम से सद्थ आपका mobile दूर्स चोरी हो चुका है या फिर यह साथ तो आफ्टेंटिकेसिन ही होता है कि जब भी आप कोई चीज और आपको इसी भी अप्लिकेसिन ओपन करते हैं सबसे पहले आपको लोग ओपन करना परता है क्यों कर देंग हमारा नेट वर हमारा जो डाटा हमारा जो मुबाइल एकसेस करता है मतलब अगर मेने मने मेरे मुबाइल है उसमें पूससा डटा है जिसको और यूज कर रखा रहा है क्यां मैं और भाemor इस से ज्यादा नहीं कर सकते मैं कमपनी के उनको जानकारी दे सकता हूं तो वो चीजे में एक्सेस करने की पर्मीशन नहीं होगा अटेक, ए स्वरी, नेक्स्ट एकाफ़ अविलिब्रीटी, उपलब्दा, उपलब्दा यह कहता है कि जो रिस्टोर से वो के बाद ऑथराईज यूजर के लिए ही उपलब्दा होना चाहिए बाकी को नहीं, ठीक है ना, जो भी हमारा डाटा है अगर मेने इस्टोर करा है तो स किसी के लिए नहीं, ठीक है ना, हम कुछ भी चीज करते हैं, चलो ठीक हम फोटोस खिसते हैं, हम मेसेज करते हैं, ओडियो वीडियो जो भी है, ठीक है ना, नॉर्मले किसके लिए हम हमारा मोबाईल चला रहा है, तो सारी चीज़े किसके लिए हमारे लिए हम क्यों किसी को सबसे को होता हुँ रिकॉम रिकॉंसेंस का मतलब प्रथम आकरमन होता है या system resource का service का अनाधिकर data को संग रहा करता है। जैसे एक bank looterra bank को रूटने के लिए bank का पता लगाता है। वहां कितने सुरक्षा गाड़ हैं, कितने केमरे हैं, कहां पैसा रखें, भागने के लिए किस रास्ते का प्रयोग करना ठीक किसी प्रकार रिकॉंसेस भी अटेक करता है। सबसे पहले अटेक होता हैगा, अब नर्मली बात यहां पर एक एक जामपल दिया है, कि अगर कोई bank रूटे राएगा, ठीक है ना, bank robbery करना है, तो bank के बारे नो उसको कौन-कौन से जानकारी चाहिए, ठीक है, तो सबसे पहले तो bank का बता लगाएगा, कहां सब चाहता पैस आपी मिलेगा, ठीक है ना, कितने security guard है, कितने camera लगे है, कहां पैसा रखा जाता है, के से रखा जाता है, ठीक है ना, वहां से भागने के लिए कर अब जाते हैं, तो भाग के कहां जाएगे, कौन से रूट पे जाएगे, यह सारी जानकारी कहा रहती है, रिकॉंसेंस में, किसी तरह का mobile computer हैगा, ठीक है ना, अब यहां पर computer में आपका data जिता भी store हैगा, ठीक है ना, कुन से computer में data store है, क्या password हैगा, किस file में हैगा, ठीक है ना, महां क्या होता है, क्या नहीं होता है, यह सारी जानकारी कहा लगती है, रिकॉंसेंस, सबसे पहले आदमी यही इन्ट्रेजन प्रॉबलम किसी सिस्टम या डिवाइस से इंफर्मेशन का चोरी करने के लिए क्यों सिस करता है, यह मैफोन सुचना और डाटा का पता लगा कर उनको गलत तरीके से उप्रोग करता है, यह हमारा data चोरी करता है, जो भी हमारा personal data होता है, इसको चोरी करने का क साम करता है, नेक्स आता स्नूपिंग, स्नूपिंग में कोई साइबर क्रिमिनल को ट्रिक करके आप से कुछ एकसर परफॉंग करने के लिए, डाउनलोड फाइब, क्लिक ओन दर ली, यह वदानी कोर्स करते हैं तो गलत तरीके से कंप्वीटर पर फाइलों को पढ़ना, ठी ठीके न, बीच में आता है, क्लिक ओन दर ली, ठीके न, इस तरह का उप्शन आपके पास में बार बार आते हैंगे, ठीके न, आप लेते हो, गलती से चल नहीं चाहते है आप उसको एकसर करना, नहीं क्लिक करना, पर गलती से अकर वो क्लिक हो जाता है, ठीके न, तो क्या हो कि कना इन वालें है वह आपको गलत तरीकी से आपका प्रवर डाटा एकसेज कर लेता ह कीया इनेक्स चाहिड साल cinema इसे ट्रॉपिंग है इलेक्रोनिक हमले के रुप में होता है जहां डिजीटल संचार एक व्यक्ति द्वारा बादित होता है जिसका यह इरादा नहीं करते है यह तो मुख्य तरीकों से क्या जाता है सीधे डिजीटल एक वाइस कम्यूनिकेशन को सुनना यह किसी प्रकार के स संचार से सम्वादि आटा का अब रोधन करना है इस जीट रॉपिंग जैसा है कि हम चानते हैं कि यहां अंदर पर बातचीन नीची या रूप रूप से सुनने का कालिक आता है जिसका हम सक्री है रूप से हिस्सा नहीं होते है शुरक्षा में इस जीट रॉपिंग को वास सुनना आपका डाटा सुनना आप क्या कर रहे हों आपने किसको मेसेश को जाया है ठीक है न कुंसा मेशेज आपके पास में आए कौनसी वीडियो आपके पास में यह सारी चीजे कहा होती ऐस ड्रोपिंग में यहां पर आपकी सारी बाते आपके सुनना आपके call trace करना इस सारे ग्याम किया जाते हैं नेक्स्ट होता है डिनायर ओप सर्विस दी ओएस इस attack का होते हैं यूजर को किसी सर्विस जैसे इंटरनेट पर एक्सेस करने से रोपना आए इस attack का hacker बहुत बड़े हत्यार के तरह अप्रेव करता है और उन सभी सर्विस को यूजर के लिए उप्लब्ट करा दिया जाता है जो कि इंटरनेट से जूड़ी होती है अब यूजर में क्या होता है कि यहां पर इस attack का प्रयुक के hacker कि नेटवर्ड का बसीन पर इस पर एक्सेस करने वाले उप्लब्ट कर दें यह उस नेटवर्क बंद कर देता है, हम इंटरनेट चला रहा है, तो यह क्या करेगा, इंटरनेट को एक्सेस करने का प्रोसेस ही बंद कर देगा, इस अटेक का हेकर बढ़े हत्यार की तरह उप्यूप करते हैं, उन साभी सर्विस को यूजर्स के लिए उप्लॉप करा दे ज इससे हमें क्या होगा, कि हमारा जो डाटा है, जैसे इंटरनेट एकसेस करना, फाइल बंद हो गई या फिर हमें कोई चीज ओपन करना, तो उससे ही रिलेटिए उसकी चीज हमारे सामने पे स्परेक्ट, जिस पर हम क्लिक करके, सारा डाटा उससे दे देंगे, ठीक है न, य यह हमारा पॉइंट खतम होता है, नेक्स्ट पॉइंट कल से पढ़ेंगे, ठेंक्यू,